रखने से गोबर की गंद से ख्षय रोग के किटानू मर जाते हैं। इटली के प्रसिद्ध वैग्यानिक प्रोफेसर जी ई बिगेड ने गोबर के अनेक प्रयोगों तवारा सिद्ध किया कि गाय के ताजे गोबर से टीबी और मलेरिया के किटानू मर जाते हैं। एक तोला घी से यग्य करने पर एक तन ऑक्सिजिन बनता है। गाय के दूद में केरोटीन नाम का पीला पदार्थ रहता है जो आँख की रोशनी बढ़ाता है। गोबर हमारी तवचा के दाद, खाज, एकजीमा, घाओ, आदिक है। सिर्फ एक गाय के गोबर से प्रती वर्ष 45,000 लीटर बायो गैस मिलती है। भारत में गायों की संख्या 7 करोड, 6 लाग है जो रोजाना 14 करोड टन दूद देती। यही वज़ए है कि गाय को हमारे देश में पशुधन कहा जाता है, लेकिन इस पशुधन की हालत भी हमारे देश में बहत खराब है। यदि आपको यह नॉलेज अच्छी लगी तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कादा ना भुगले। और आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि अगर आपको किस चीज के ओपर वीडियो चाहिए होगी तो आपको यह सब सारी चीजें इंग्लिश में रिटेन पॉर्म में चाहिए तो आप नीचे दिये गए डिस्क्रिप्शन पे लिंक पे क्लिक कर सकते हैं और उस वेबसाइट पर जाकर चीजें पढ सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, अपनी दोस्तों को बता सकते हैं, अपनी पामनी हमारा कर गृप भी चलता है, यह हमारा सौभागी होगा यदि आप हम से जुड़े इस गृप में, नीचे दिस्क्रिप्शन में लिगते दिया गया है